अच्छा हुआ पड़ित रामकृष्णा की आप आ गए आप कोत्वाल की सुरक्षा आपी को करनी है हाँ मंद्रीवर उनकी रक्षा करूँगा तभी तो मेरी सुरक्षा होगी चलिए देखते हैं हमारे कोत्वाल की क्या हालत है हूं चलिए हाइए कि महामत्र जी आई आई यह मेतू वड़ा खाई यह समख्ष मेदू अड़े का नाम भी मतली जी अरे क्यों मेदू बड़ा तो अत्यान स्वादिस्ट होते हैं मेरे बच्चों तो बहुत यूपरी है वे देत है मुझे मैं शिग्रे इने समाप करके आपके समख्चों पस्थित होता हूं हाँ आप शांति पूरुक खाईए हां खाईए खाईए हाँ सही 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 कोतवाल के शीष पर मित्यू रित्य कर रहे हैं और ये शांति पूरुक मेदू बड़े खा रहे हैं पंडित रामकृष्णा मेदू बड़ा वस्तवी कुछ ऐसी है परंतो आपको मेदू बड़ा क्यों प्रिये नहीं है क्योंकि वो डाल से बनते हैं और डाल पीसमें पड़ती है कहीं पढ्डित्रम करिष्णा जी मैं आपको क्या साहटा कर सकता हूँ ये लिजे अफ़िये। साहता की आवश्यक्ता आपको हे जोफिल महाशा है फूरूति ऐदान मुझे नहीं मिला है आपको मिला है अदेखरों कि पर्णी द्रामकरिष्णा कुछ उझा रिना थीआफन है ये फासंतने हैं उस छो के कहते हैं आप सबक्राइदा करते हैं आपको पर मा के की रुप 엥 कर भी हैं Прíchत, द्रामा की त Village मुझे बचा लीजिए मेरी पत्रे को भी जभाना, देश्ध मेरी तॉलेंश कवा प्र विद्रामा की अने कवार्ण मसे बचा लीजिए हा आपके संकट की निवारन के लिए ही आया हूँ मेरी बात ध्यान पूर्वक सुनिए मैं जो कहता हूँ आपको वही करना होगा मैं वैसे खरूँगा महराज की जै हो हमारी दोनों महरानिया का है महराज दोनों रानिया अपने कक्ष में है क्षमे क्या करनी है दोनों महरानिया क्षमे क्या करनी है दोनों महरानिया फूलदान इतने मैं पूलदान की क्या दूर्दशा हो गई दोनों ही सो रही है ऐसे फ्रूटी हमारी है हम इने इसकी सुरक्षा के उत्तर दाए तो इनने सौंपाता पर तो हम इसकी सुरक्षा पस्वायम करेंगे आप दोनों सोती लही है महराजी जिन्त देवी, फूलदान जोरी हो गया फूलदान, महराज के पास है महराज महराज, हमें आप से यह आशा नहीं थी हमारी जारा से आँख क्या लगी, आप तो फूलदान उठाकर जाने लगे नहीं, वो तो हम महराज, कहिए ऐसा तो नहीं के हमें सोता जानकर आप यह फूलदान लेकर जा रहे थे ताकि हमें पता ना चले और आप हम दोनों को महराज ने चिन्ना थे भी, कैसी बाते करें हम बला ऐसा च्यूं करेंगे, आप ही सोचे शड़े अंत शड़े अंत महराज, आप हम दोनों को वृत्यू दंड देना चाहते हैं नहीं आप हम दोनों का वज़ करके उस उड़ी सगी राज कुमारी चगन मोहिनी से विवाह पनेना चाहते हैं महराज, आप अपने उससे महराज, आप समझाने कोशेच बचा है क्या है हम सब समझ के आप गलत समझ रही है महराज, हम बिना खाई पिये इस फूलदान की सुरक्षा के लिए दिन रात तत पर थे और आप कह रहे हैं कि हम लापरवा हैं ने, हम क्यों इतना कह रहे थे कि जब हम यहाँ पर आए था, हमने देखा कि आप सो रही थी और सोते सोते आपका हाद इस फूलदान को लग गया था अब यदि हम समय पर नहीं आते तो यह फूलदान भूबी पर गिर कर टूर चालता सूचे महराज, आप यह कहना चाहते हैं कि हमें हमारे कर्टव्य का बोज नहीं था नहीं, हम क्यों लितना कहना चाहते हैं कि संभव का थूटी वर्ष आप उनको निंद्रा आ गए होगी थूटी? सुना, महराणी चिन्ना देव्य आपने हम तुरूटी करते हैं ऐसे जीवन से तो मृत्यो ही अच्छी है हम अभी विश मेना कर लाते हैं नहीं, नहीं, इसकी आवश्रक्ता नहीं है माखणी आवश्रक्ता है महराणी तिरुमलंबा आप जाहिए और विश ले कर आई आप खट्टा मीटा पसंद करेंगी या मात्र मीटा या? विश्ट! हमें दोलब रकार का विश्ट बनाना अच्छे से आता है खट्टा हमारे विवाहें एक अनुभाव की भाती अत्यन थी खट्टा जाहिए आप फिश लेकर आईए नहीं महाराणी जी इस क्या वाश्ट हम तो क्यों लितना कहा रहे थे कि यह जो फूलदान का जो महाराज की जय हो जय हो महामंत्री जी भाराज शमा चाहते हैं परन्तु समस्या बहुत ही गंबीर है इसी कारणवश हम आपको रात्री में कष्ट देने चले आए महामंत्री जी कोई कष्ट वश्ट की बात नहीं है आप अपतियां तो उचित्वाई पर आये हैं आप जी जी हाँ चोड़ी महाराणी जी बड़ी महाराणी जी ये लीचे क्या आपका ताई तो है इसे आपी समालिये सक्षल हमें आप पर पूर्ण फरोशा और आशा करते हैं कि पूरी निष्टा के साथ आप इसके सुरक्षा करेंगे और सोईएगा मत चले मामंत्री जी हम कुछ कार्य करके हाथ हैं चले मामंत्री आप तो मसली पत्नम के लिए रवाना होने वाले थे ना जी माराज समस्त व्यवस्ता है पूर्ण हो चुकी आपके आदेश अनुसार कल सुबे कोत्वाल को फासी पे लटका के हम चले जाएंगे कि तो बताइए कौन सा महत्वपूर्ण मुद्दा है जो इस समय आप कोत्वाल से संबंदित है माराज कोत्वाल की अंते में च्छा है कि वो अपनी मृत्यों के पूरुव आपसे भेट करना चाहते है अब रातरी काफी हो गई मामंत्री जी एक कारी कीजिए आप गोत्वाल का मृत्यों दंड एक दिवस के लिए स्थागित करवाले जी हम प्रातकाल उनसे राज़तरवार में भेंट करेंगे परन्तु महाराज इस प्रकार तो हमारा मचली पट्णम जाना भी एक दिवस के लिए स्थागित हो जाएगा महामंत्री जी हमें आपसे ये अप्रेक्शा नहीं थी आपके रदे में कोटवाल के लिए तनिक भी सानुफुती इसने कुछ नहीं आपके स्थियोगी है वो कितने कारिया आपने साथ मिलकर किये है ज़िए उन्हें एक दिवस का जीवन दान मिलता है तो इसमें समस्या क्या है कोई समस्या नहीं महाराज हम एक दिवस के पश्चा मचली पट्नम चले जाएंगे अब हमें आज्या दीजे महाराज शुब रातिकल रातिकाल दरबार में में पेंट होगी अवश्य महाराज द्यांसे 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 राको गुरुवर् महाराज क्रिष्ण देव रायकी महाराज क्रिष्ण देव रायकी यह हमारे मार्ग में किसने रखा है हमने महाराज हमने आपने द्रुआ है महाराज इस पालकी में बहुमूल ने चमतकारी फूलदान रखा हुआ है जो आपके प्रवजों की दरुआ है और इसकी सुरक्षा का दायत आपने हम जैसे योग्य पूरुष को सौंपा है महाराज तो हम नहीं चात्रे कि फूलदान हमारी द्रिष्टी से एक खन के लिए उचल हो जाए तो बस हम इसे अपने साथ ही दर्भार में लिया है परन्त गुरुवर अब हम अपने सिंगासन तक कैसे जाएंगे चलांग मारके महाराज चलांग लगा के चलांग मारके महाराज ऐसे अब महाराज हमने देखा तो नहीं यह परन्तु सुना है कि आप युद्ध में एक घोड़े से दूसरे घोड़े पर यूँ चलांग मारकर पहुंच जाते बचसे ही या से चलाग मारिये और सी आसन पनोचे यू यू पुजित हम चलान लखाएंगे पराश यह हो क्या रहा है रामा रुक जए माहराज पंडित रामक्रिष्णा टोका क्यों हमें अब हम चलान नहीं लग रहेंगे क्यों क्यों पंडित रामक्रिष्णा सभी के कारियों में विगन डालते हैं आप क्यों टोका आपने माहराज को माहराज नहीं पंडित रामक्रिष्णा आपने टोका क्यों अहों चलान नहीं लगाएंगे नहीं लगाएंगे मने अब देखने वाली बात ही होगी कि माहराज कैसे जाते है इस पार से उस पार अपने सिंगासन पर है माहराज शूर भी रहे उड़कर चले जाएंग दास उताओ रुके, रुके, रुके मामंद्री जी माहराज आज की कारवाई आरंप गी जाएंगे जो आग्या माहराज माहराज, नगर कोतवाल आपसे अंतिम बार भेट करना चाहते हैं कोतवाल अनुमती है माहराज प्रोलाम माहराज आए कोतवाल आए भेट क्यों करना चाहते हैं आप हमसे माहराज, मैं स्विकार करता हूँ माहराज कि मैंने बहुत बड़ा अपराद किया है और उस अपराद का प्रायस्चित मृत्युदंड के द्वारा ही हो सकता है सत्या, इसी कारणवाश आपको मृत्युदंड दिया गया है एक बिंती है माहराज कहिए माहराज, क्या मैं अपना मृत्युदंड किसी और ब्यक्त के नाम इस अंतरित कर सकता हूँ यह दियापकी आग्या हो तो क्या मृत्युदंड के भाये ने आपकी बुधी हर ली है कोत्वार बताई क्या मृत्युदंड भी कभी इस्थानांतरित होता है माहराज, मैं स्फिकार करता हूँ माहराज की मेरा अपका एक पूर्ण होगा माहराज अब मृत्यू महराज चाहे मेरी हो, चाहे मेरी इस थाल पे किसी ओर की हो, क्यां तर है महराज मृत्यू तो मृत्यू महराज मावंद्री जी गोत्वाल, मृत्यू का भय तो रख्ट संबंद को विक्षण कर देता है ऐसा कौन मृठ विजेनगर में आ गया है जो आपकी मृत्य को अपने सर लेना चाहता है तो वह ंँए स्विकार है परें तु हमारी दो शर्ते हैं पहली शर्त ये ये आपके स्थान पर आपकी मृत्य जो भी स्विकार करना चाहता है वो एक पुरुष हो कोई स्त्री कोई प्रिद्ध व्यक्ति या पालत ना हो और दूसी ये जो भी मृत्युदंड स्विकार कर रहा है वो स्विच्छा से स्विकार करें आपका मृत्युदंड हम तो वृत हैं बच गए अहां महराज आपकी दोनों शर्तें पूर्ण होंगी तो चित है हम भी देखना चाहते हैं कौन है वो मुर्क को आपके मृत्यों अपने सर स्विच्छा पुर्वत लेना चाहता है कौन है वो महराज उस व्यक्ति का नाम है पंडिस रामक्रिष्णा क्या पंडिस रामक्रिष्णा पंडिस रामक्रिष्णा जी महराज मैंने कहा था ना महराज अत्यान तयालू है और वश्य आपकी प्रातना स्विकार करेंगी पंडिस रामक्रिष्णा आपको ग्याद तो है आप क्या करने जा रहे हैं चेतना में तो हैं आप आप भली भाती अपने प्राओं की बली देने चाह रहे हैं जी महराज भली भाती जानता हूं हम समझ गए महराज ये पंडित रामा क्रिष्णा का निया प्रपंच है ये बली भाती जानते हैं कि आपकी विश्य सलाकार हैं आप इनका समान करते हैं इनकी धर्मपत्ते अपनी पहली संतान को जन्म देने वाली है इसलिए आप इन्हें मृत्यु दण नहीं देंगी पर अपने इसी अती आत्म विश्वास के कारण इन्होंने मृत्यु दन को स्वीकार किया और महराज के नियुए और राजज्ग्य का उभाश भायाँ अपंडितinatorामा क्रिष्णा को भ्यात नहीं है क्या ज्यात नहीं है यही कि हमारे महराज अती न्याइपरी है न्याइप के लिए महराज कठोर से कठोर निरने ले सकते विजे नगर की न्याइप रनाली विजे नगर का संबान और एक व्यक्ति के लिए महराज विजे नगर के संबान को समात नहीं कर सकते क्या लगता है आपको पंडित रामक्रिष्ण। आपकी ये युक्ति हमारे समक्ष काम कर जाएगी। पंडित रामक्रिष्ण। इस सत्य है कि आप हमें अत्यन्थ प्रिय है। कि आप विजनेगर राज्जी के लिए अत्यन्थ विशिष्ठ है। कि आपकी धर्मपत्नी गर्पती है और आपके खर आपके प्रतम शिशु का चन्म होने वाला है परंटु पंडित रामकृष्णा आपने राज्य आग्या का उलंगर करने का दुस्सास किया है जो मान जो सम्मान हमने आपको दिया था आपने उसका अपमान किया है अतहा वही होगा जो आप चाहते हैं तो उत्वाल के स्थान पर मृत्युतंड आपको दिया जाएक अपन्वित रामकृष्णा है अपन्दी बना लिया जाए और कल प्रातकाल पंडित रामकृष्णा को व्रिट्ट रंड़ दिया जाए बहुत शाक था ना कोत्वाल को बचाकर महान बढ़ने का अब खुद को पैसे बचाओगे पंडित रामकृष्णा महराज परंदू हम यह कह रहे था मामंत्री जी आग्या का पालन हो जो जो आग्या महराज क्योदे टिरे कि रामकृष्ण上 को एंड़े बचल रामकृष्ण प монहाँ रंग्या बज़ने पालन हो प्यान